उत्तर भारत समेत देश भर के इन राज्यों में बारिश के आसार हैं। आज शाम या रात्रि के दौरान पश्चिमी हिमालय क्षेत्र पर पश्चिमी विक्षोभ पहुंच जाएगा, जिसके चलते बारिश और बर्फबारी की गतिविधियां भी शुरू हो जाएंगी। एक प्रेरित चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र पाकिस्तान के मध्य भागों पर भी बना हुआ है। आज जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश के कुछ हिस्सों में बारिश और हिमपात हो सकता है। वहीं 9 फरवरी के दौरान बारिश और हिमपात की तीव्रता और भी बढ़ जाएगी और ये हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड राज्य को भी कवर कर सकती है। उत्तरी पहाड़ों पर ताजा बर्फबारी की उम्मीद है। जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड के निचले और मध्य इलाकों में बारिश और गरज के साथ छींटे भी पड़ सकते हैं। मौसम की ये गतिविधियां आने वाले तीन से चार दिनों तक लगातार चलती रहेंगी, उसके बाद में कमी आ जाएगी। आज से लेकर 10 फरवरी तक छिटपुट बारिश और हल्की बर्फबारी देने की उम्मीद है। बारिश की गतिविधियां कल तीव्र हो सकती हैं। कश्मीर घाटी और कुल्लू घाटी में कुछ स्थानों पर बर्फबारी की भी संभावना है। श्रीनगर, पहलगांव, गुलमर्ग, मनाली, रोहतांग और लाहौल स्पीति में मध्यम से भारी बात होगा। उत्तराखंड के भी ऊंचे इलाकों में भी बर्फबारी होगी और मसूरी और नैनीताल की निचली पहाड़ी वाले इलाकों में बारिश और गरज के साथ बौछारें पड़ सकती हैं। 9 से 11 फरवरी के दौरान जम्मू कश्मीर के साथ साथ हिमाचल प्रदेश के केलोंग, मनाली, कुल्लू, शिमला, चंबा, मंडी, धर्मशाला, कांगड़ा, हमीरपुर में हल्की बारिश और बर्फबारी देखने को मिलेगी। कल दोपहर के बाद उत्तराखंड राज्य के उत्तरकाशी, गंगोत्री, केदारनाथ, बद्रीनाथ, जोशीमठ, चमोली, कर्णप्रयाग, मसूरी, बागेश्वर, टिहरी के पहाड़ी क्षेत्रों में बर्फबारी और बारिश भी हो सकती है। इसी पश्चिमी विक्षोभ के प्रभाव से पंजाब राज्य में भी 9 और 10 फरवरी के दौरान बादलवाही देखी जा सकती है। पंजाब राज्य के उत्तरी भागों पठानकोट, गुरदासपुर, होशियारपुर में बादल छाए रहने और कुछ भागों में हल्की बूंदाबांदी भी देखने को मिल सकती है। इसके बाद में अगला पश्चिमी विक्षोभ जो कि 13 फरवरी को पहुंचेगा और उसके बाद में 15 से 17 फरवरी के बीच एक और मजबूत पश्चिमी विक्षोभ पहुंचेगा, जिसके चलते भी पहाड़ी राज्यों पर एक बार फिर से बारिश और बर्फबारी की गतिविधियां देखने को मिल सकती हैं। हरियाणा, राजस्थान, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, दिल्ली एनसीआर में भी 10 फरवरी से एक बार फिर से सर्दी बढ़ेगी और पारा भी गिर सकता है। अगले 24 घंटों के दौरान सिक्किम, असम, अरुणाचल प्रदेश, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के कुछ हिस्सों में हल्की बारिश देखने को मिल सकती है। अगले 24 से 48 घंटों के दौरान उत्तर पश्चिमी और मध्य भारत के दिन और रात के तापमान में एक बार फिर से बढ़ोतरी भी हो सकती है। मौसम से जुड़ी यह जानकारी सही और सटीक लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।